जी Caf-6 आज के लेक्चर का आगाज करते हैं, लेक्चर नंबर 7। आज हम कॉस्ट ऑफ इक्विटी को कंक्लूड कर रहे हैं। हमने सारे कंपोनेंट्स की कॉस्ट कैलकुलेट करना सीख लिया। आज हम weighted average cost of capital calculate करना सीखेंगे और ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा हमारा। लेकिन इस चैप्टर में एक दो मजीद कंसेप्ट्स हैं जो हम स्टडी करेंगे, लेकिन कॉस्ट ऑफ कैपिटल का टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा।
सर ये कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल आता है।
कल आपको एक क्वेश्चन, जी जी बिल्कुल, वो भी मैंने करवाना है, कैपिटल एसेट प्राइसिंग बिल्कुल करवाना है उसको। तो कल आपको एक क्वेश्चन दिया गया था, ठीक है, क्वेश्चन उम्मीद है आप लोगों ने किया होगा, ठीक है। अभी हम उसको थोड़ी देर में सॉल्व करेंगे आपके सामने। कल के लेक्चर में क्वेश्चन के अलावा जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन दिया था, इसके अलावा कोई कंसेप्चुअल क्वेश्चन हो, कोई चीज पूछना चाहते हो पूछ लीजिए। जी।
वही डिविडेंड वाला कि हम डिविडेंड ले रहे होते हैं ईयर एंड वाला और प्राइस हम आज की डेट की ले रहे होते हैं, तो मतलब हमें सेम
अच्छा, स्टूडेंट ने क्वेश्चन पूछा है कि सर, आ, ये जो डिविडेंड है वो आप प्राइस आज की ले रहे होते हैं और डिविडेंड आप ले रहे होते हैं साल के बाद का, ये क्यों है? ठीक, ये क्वेश्चन है ना आपका, ठीक है। अच्छा, वैसे अगर आप कंसेप्चुअली सोचें ना तो ये यहाँ पे डी नॉट ही आ जाएगा, क्योंकि ग्रोथ तो है नहीं। जब डिविडेंड में ग्रोथ नहीं है तो वो सेम ही है, डी नॉट ही डी वन होगा, जैसे हमने क्वेश्चन भी किया था प्रेफरेंस शेयर वाला, ठीक है। लेकिन फर्ज कीजिए यहाँ पे आप डी नॉट कर भी दें, क्वेश्चन आपका फिर रेलिवेंट रहेगा, क्या यहाँ पे तो डी वन यूज हो रहा है। अच्छा, मुझे ये बताइए, अगर हमने ये स्टडी किया था कि हम फाइनेंस में हिस्टोरिकल कॉस्ट को कंसीडर नहीं करते, शायद किसी लेक्चर में मैंने आपको ये बात बताई थी, बल्कि हम जो मार्जिनल कॉस्ट होती है उनको कंसीडर करते हैं। यानी, यानी फर्ज कीजिए कि ये मार्जिनल कॉस्ट क्यों कंसीडर करते हैं, इसकी एग्जांपल सुनिए। अगर आपने रिसेंटली फर्ज कीजिए 100 मिलियन शेयर कैपिटल है कंपनी का और आपने 10 मिलियन डिविडेंड दिया है रिसेंटली पास में शेयर होल्डर्स को, ठीक है। अब डेफिनेटली आप उस 100 मिलियन से जो भी प्रोजेक्ट चलाने हैं चला रहे होंगे। मजीद एक 20 मिलियन का नया प्रोजेक्ट आया, अब आपको 20 मिलियन मार्केट से उठाने हैं, ठीक है, 20 मिलियन मार्केट से उठाने हैं। आप जब 20 मिलियन मार्केट से उठाएँगे तो क्या वो आपको उसी रेट पे मिलेगा जो प्रीवियस है कि उसका हो सकता है नया रेट हो, नया रेट हो। इसीलिए हम जो डिविडेंड, हमने चूँकि अब जो नई इन्वेस्टमेंट करनी है ना, नई इन्वेस्टमेंट, इससे जो रिटर्न आएगा वो हमने शेयर होल्डर्स को देना है।
इससे जो रिटर्न आएगा वो तो जो साल के बाद प्रॉफिट आएगा वो इस इन्वेस्टमेंट से आ रहा है, ठीक है। इसीलिए हम इसमें प्रीवियस डिविडेंड जो यूज किया है वो नहीं है, बल्कि जो फ्यूचर में डिविडेंड हम उनको पे करेंगे वो कंसिडर करते हैं, ठीक है जी। और कोई क्वेश्चन?
सर सर जो गोल्डन ग्रोथ का फॉर्मूला है are into
Gordon growth का फार्मूला है ग्रोथ कैलकुलेट करने के लिए। आपको पता है क्वेश्चन में जब ग्रोथ मॉडल यूज करना होता है तो उसमें हमें ग्रोथ कैलकुलेट करना पड़ती है। अच्छा, ये, ये कैसे पता चलता है कि ग्रोथ हो रही है, ग्रोथ मॉडल अप्लाई होगा? पहले तो मुझे ये बताइए, उसमें रिटेंशन रेट दिया होगा या उसने हिस्टोरिकल पिछले सालों के रिटर्न दिए होंगे जिससे हमें पता चल रहा होगा कि वो वैल्यू इंक्रीज हो रही है। अगर पिछले कई सालों का डाटा दिया हुआ है और उसको देख के हमें लग रहा है कि 2010 से लेके 2015 तक वैल्यू इंक्रीज हो रही है, तो हमें पता चल गया इसमें ग्रोथ हो रही है, ग्रोथ कैलकुलेट करनी है। उसके लिए हम ग्रोथ का फार्मूला हिस्टोरिकल कॉस्ट वाला कैलकुलेट करेंगे। लेकिन अगर क्वेश्चन में उसने प्रीवियस रिकॉर्ड नहीं दिया पिछले सालों का और उसने रिटेंशन रेट दिया हुआ है, तो हमें यह पता है एज फाइनेंस स्टूडेंट कि जब कभी आप जो कुछ कंपनी ने अर्न किया है वो रिटेन करेगी तो उससे ग्रोथ होगी। तो जब कभी क्वेश्चन में रिटेंशन का वर्ड आ जाए ना, आपने समझ आना ये ग्रोथ मॉडल है।
सर अब दो
पहले बताइए ये बात क्लियर हो गई, चलिए आगे चले।
सर अब देखिए दो तरह से, एक तो कंपनी जो अर्न कर रही है परसेंटेज, और एक परसेंटेज पर जो शेयर होल्डर्स कह रहे हैं कि हमें वो बाकी इन्वेस्ट कर
हाँ शाबाश। आपने अगर देखा हो ना कि गोर्डन ग्रोथ मॉडल, उसमें जब हम जी कैलकुलेट करते हैं उसमें दो फिगर्स को मल्टीप्लाई करते हैं, एक आर को एक बी को। बी तो हो गया रिटेंशन रेट, वो तो आपको आसानी से क्वेश्चन में पता चल जाएगा। वो कहेगा जी ट्वेंटी परसेंट डिविडेंड के तौर पे पे कर दिया है और एटी परसेंट जो है वो रिटेन कर दिया है, या यूं कह देगा कि कंपनी ने जो प्रॉफिट अर्न किया है वो फिफ्टी रुपीज था, इसमें ट्वेंटी रुपीज डिविडेंड पे कर दिया, थर्टी को री इन्वेस्ट कर दिया। तो थर्टी को री इन्वेस्ट कर दिया तो रिटेंशन रेट क्या आया? सिक्सटी परसेंट। शाबाश, पचास में से तीस रिटेन किया। क्लियर हो गया ये। इनका क्वेश्चन ये है कि जो आर है बेसिकली रिटर्न, ये क्या चीज शो कर रहा है, ये क्या? अब सुने, जो असल फार्मूला है ना इसका, उसमें ये शो कर रहा है कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कितना है कंपनी का। ये कॉस्ट ऑफ इक्विटी, असल फार्मूला में कॉस्ट ऑफ इक्विटी को शो नहीं करता। कंपनी ने कितना अर्न किया, आर से क्या मुराद है, कंपनी ने कितना, अगर आप कंसेप्चुअली सोचे ना तो यही फार्मूला में फिट होना चाहिए कि कंपनी के अर्निंग कितने परसेंट है। ठीक है, अगर कंपनी ने फर्ज कीजिए जो कमाया है वो सिक्सटी परसेंट है, यानी सौ रुपए के ऊपर साठ रुपए का, सौ रुपए कैपिटल के ऊपर साठ रुपए कमाया, सिक्सटी परसेंट है, ये है सिक्सटी परसेंट are.
जो कि कंपनी के, के अर्निंग है। अब इससे फिर हम रिटेंशन जो, आ, मल्टीप्लाई करते हैं और ग्रोथ कैलकुलेट करते हैं। क्लियर? लेकिन सम टाइम क्वेश्चन में उसने ये रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट नहीं दिया होता। जैसे आपको जो होम असाइनमेंट दिए ना, आपने नोट किया उसने रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट नहीं दिया। क्यों नहीं दिया? उसने ये तो बताया है अर्निंग पर शेयर कितनी है, लेकिन वो अर्निंग पर शेयर कितने शेयर कैपिटल पे है ये नहीं बताया, तो आप कैलकुलेट नहीं कर सकते। तो जब आप रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट उसने ना दिया हो तो जो शेयर होल्डर्स का एक्सपेक्टेड रिटर्न होता है, जो शेयर होल्डर, जो कॉस्ट ऑफ इक्विटी है, कॉस्ट ऑफ इक्विटी वही है ना जो हम शेयर होल्डर्स को दे रहे हैं, जो एक्सपेक्टेड रिटर्न होता है उसको फिर हम इसकी प्रॉक्सी के तौर पे यूज करते हैं। वरना आपका पॉइंट बिल्कुल वैलिड है, यहाँ पे कॉस्ट ऑफ इक्विटी के बजाय return on investment more appropriate figure है जो आर को रिप्रेजेंट करे। भाई ये बात समझ आ रही है आपको? ठीक है, लेकिन अगर वो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट उसने नहीं दी हुई तो हम उसकी प्रॉक्सी के तौर पे कॉस्ट ऑफ इक्विटी को यूज करते हैं। इसीलिए मैंने आपको याद होगा फार्मूले में दोनों चीजें लिख दी थी। और कोई क्वेश्चन? कोई क्वेश्चन नहीं? जी जी,
क्लास के क्वेश्चन पूछे वो बोनस शेयर वाला।
बोनस शेयर नहीं, बोनस शेयर हमारे सिलेबस में नहीं है, बोनस शेयर को इग्नोर करते हैं, उसको इग्नोर। अच्छा, कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैलकुलेट कर रहे हैं। लास्ट कंसेप्ट की तरफ जाने से पहले मैं एक क्विक ओवरव्यू आपको देना चाह रहा हूं। कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैलकुलेट करने के लिए दो बड़े मॉडल है, एक डिविडेंड वैल्यूएशन मॉडल और दूसरा capital asset pricing model. Dividend valuation model क्या कहता है? डिविडेंड की बेस पे कॉस्ट कैलकुलेट करो, डिविडेंड की बेस पे कॉस्ट कैलकुलेट करो। भाई कैसे कैलकुलेट करें? इसमें या तो कंपनी विदाउट ग्रोथ मॉडल पे चल रही है या विद ग्रोथ। विदाउट ग्रोथ का मतलब है जो कुछ कमा रहे हैं पे कर रहे हैं, कुछ नहीं सेविंग कर रहे कंपनी के अंदर। विद ग्रोथ का मतलब क्या है? जो कुछ कमा रहे हैं उसमें से कुछ सेव कर रहे हैं, कुछ पे आउट कर रहे हैं। ग्रोथ नहीं हो रही तो इसका मतलब है आज का डिविडेंड भी वही होगा, कल का डिविडेंड भी वही होगा। सिमेट्री के लिए डी वन लिखा हुआ है, वरना यहाँ पे D one is equal to D naught है। ठीक है, ठीक है, D one divided by price आज की प्राइस, ये क्या होगा? कॉस्ट ऑफ इक्विटी। अच्छा, अब इस फार्मूला में आपने एक चीज ध्यान में रखनी है, सम टाइम आपको इंफॉर्मेशन दे के कहेगा कॉस्ट कैलकुलेट कर लो, आपने ये formula as it is apply कर देना है। ऐसे ही सम टाइम इंफॉर्मेशन दे के कहेगा शेयर की प्राइस कैलकुलेट करो, ये पी नॉट कैलकुलेट करो, ये दोनों फिगर दे के कहेगा पी नॉट कैलकुलेट, फिर आपने क्या करना है, यही फार्मूला यूज करना है, पी नॉट इधर कॉस्ट ऑफ इक्विटी इधर कैलकुलेट करें, प्राइस आ जाएगी। क्लियर? अगर ग्रोथ मॉडल हो तो इसमें फार्मूला वही रहेगा, फर्क क्या पड़ेगा, जो ग्रोथ रेट है वो ऐड हो जाएगा कॉस्ट को। ठीक है, फार्मूला वही। अब अगेन इसमें सम टाइम आपको इंफॉर्मेशन देगा, दे के कहेगा कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैलकुलेट करो, और सम टाइम इंफॉर्मेशन दे के कहेगा प्राइस कैलकुलेट करो।
तो आपने सेम फार्मूला यूज करना है प्राइस कैलकुलेट करने के लिए भी, शेयर की प्राइस कैलकुलेट करने के लिए भी और कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैलकुलेट करने के लिए भी, अगर ग्रोथ है। बड़ा डिसीजन आपने क्या करना है, बड़ा डिसीजन क्वेश्चन के अंदर। अब भाई मॉडल कौन सा है, डिविडेंड वैल्यूएशन के कैपम मॉडल, कौन सा मॉडल यूज करना है? डिविडेंड वैल्यूएशन है तो फिर ग्रोथ है कि विदाउट ग्रोथ, रिटेंशन रेट दिया हुआ है या, या प्राइसेस का ट्रेंड दिया हुआ है तो ग्रोथ मॉडल यूज होगा, नहीं तो विदाउट ग्रोथ मॉडल यूज होगा। क्वेश्चन पढ़ के ना आपने पहले स्टेप बाय स्टेप एनालिसिस करना है, पहले डिसीजन करना है ये कि ये, फिर डिसीजन करना है ये कि ये, इसके बाद काम रूटीन का है, ये बड़े डिसीजन है, ठीक है। अच्छा, अब इसमें कुछ स्टूडेंट, एक स्टूडेंट मैंने चेक कर रहा था असाइनमेंट की, तो एक स्टूडेंट ने गलती क्या की कि पी नॉट को यहाँ पे ले गए और कॉस्ट को यहाँ पे ले गए, इसको कुछ भी नहीं किया, ये अनइफेक्टेड रहा। ये तरीकाकार गलत है। पहले आप इसको डायरेक्ट शिफ्ट नहीं, रिप्लेस नहीं कर सकते जैसे यहाँ पे किया था, ठीक है। वो आपको पता है मैथ का रूल है, ये प्लस जी है, ये इधर जाके पहले माइनस जी होगा, फिर उसके बाद आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं। ये चीज जहन में रखिएगा। ये मॉडल क्लियर हो गया, कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैसे कैलकुलेट करते हैं। अब आते हैं कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल की तरफ। इसको पहले समझिए, आपको पता है पहले हम तसल्ली से कंसेप्ट को समझने की कोशिश करते हैं, फिर कैलकुलेशन की तरफ जाते हैं। कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल किस लिए यूज होता है? कॉस्ट कैलकुलेट करने के लिए कि हमारा शेयर होल्डर कितना रिटर्न हमसे एक्सपेक्ट कर रहा है, जो हमें पैसे प्रोवाइड कर रहा है वो हमसे कितना रिटर्न एक्सपेक्ट कर रहा है, कम से कम हमें उतना रिटर्न उसको लेके देना है, यही कॉस्ट होती है ना। तो हम यह डिविडेंड वैल्यूएशन मॉडल में भी यही कैलकुलेट कर रहे थे, कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल में भी यही कैलकुलेट कर रहे हैं। कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल का बेसिक रूल अगर आप समझ लें तो ये आपको समझ आ जाएगा कंसेप्चुअली। बेसिक रूल क्या है? High risk high return, low risk low return. High risk high return, low risk low return. भाई ये बात समझे। अच्छा पहले बताइए, इससे एग्री करते हैं इस फिलोसफी से? ये क्या बताना चाह रहा है इससे हाई रिस्क है कि अगर आप किसी ऐसे प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करते हैं जिसमें रिस्क ज्यादा है तो आपको उससे जो पैसे आने चाहिए वो भी ज्यादा आने चाहिए। और अगर आप किसी ऐसे बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं जिसमें रिस्क कम है तो उसमें कम रि-, रिटर्न भी आपके लिए एक्सेप्टेबल होगा। जैसे फर्ज कीजिए अगर आप मेरे से कहें सर एक इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी, आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, मैं कहूँगा इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी क्या है? कहेंगे सर हमने एक बर्गर शॉप जो है, अ, वो बनानी है, उसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे और लाहौर में आपको पता है खाने पीने के शौकीन है तो बर्गर की शॉप जो वो चलेगी।
मैं कहूँगा हाँ इसमें वाकई, अ, रिस्क नहीं है इतना, थोड़ा सा रिस्क है लेकिन इतना ज्यादा रिस्क नहीं है, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा रिस्क तो फिर भी हो सकता है दुकान ना चले, ठीक है, तो रिस्क तो है लेकिन थोड़ा। मेरे पास एक और ऑप्शन भी है, क्या मैं गवर्नमेंट के प्राइस बॉन्ड्स में या किसी बैंक में पैसे इन्वेस्ट कर दूं, उसमें तो रिस्क ना होने के बराबर है, वो रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट है। अगर मैं गवर्नमेंट के बॉन्ड्स में इन्वेस्टमेंट करता हूं या किसी बैंक में पैसे इन्वेस्ट कर, बल्कि बैंक को भी छोड़ें, असल रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट है जो गवर्नमेंट बॉन्ड, क्योंकि कंपनीज तो बैंकरप्ट भी हो सकती है, गवर्नमेंट बैंकरप्ट नहीं होती। मैं अगर गवर्नमेंट के बॉन्ड्स खरीदता हूं तो क्या कभी ऐसा होगा गवर्नमेंट इनकार कर दे कि मेरे पास पैसे नहीं? नहीं, गवर्नमेंट अपनी लाइबिलिटीज को पूरा करती है। मेरे पास वो रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट है, फर्ज कीजिए सिक्स परसेंट, इन्होंने कहा सर वो रिस्क फ्री तो है लेकिन उसमें सिर्फ सिक्स परसेंट आपको मिलेगा। इस बिजनेस में हमने कैलकुलेशन किया आपको टेन परसेंट तक प्रॉफिट मिल सकता है, टेन परसेंट तक प्रॉफिट मिल सकता है। अब मैं हिसाब किताब लगाऊंगा, मैं कहूंगा मैं रिस्क तो ज्यादा ले रहा हूं निस्बतन, लेकिन उस लिहाज से मुझे रिटर्न भी ज्यादा मिले। अगर तो ये भाई कहेंगे ना कि सर सिक्स परसेंट ही है हमारा भी रिटर्न, तो मैं तो पागल होऊंगा अगर इनके बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करूंगा। क्यों? अगर मुझे रिस्क फ्री सिक्स परसेंट मिल रहा है तो मैं रिस्क वाला सिक्स परसेंट क्यों लूं? लेकिन उन्होंने कहा टेन परसेंट, मैंने कहा हाँ ये ठीक है, हाई रिस्क हाई रिटर्न। साथ ही दूसरे भाई भी आ गए, उन्होंने कहा सर आपने कभी बिटकॉइन का नाम सुना है? मैंने कहा हाँ सुना तो है। कहता सर उसमें इन्वेस्टमेंट करें one thousand percent return on investment मिलेगा आपको, वन थाउजेंड परसेंट। मैंने कहा वन थाउजेंड परसेंट, लेकिन फिर भी नहीं करूंगा। बताइए क्यों नहीं कर रहा? इसमें रिस्क रिटर्न बहुत ज्यादा है लेकिन रिस्क भी बहुत ज्यादा है, रिस्क भी बहुत है। अब इसमें कुछ इन्वेस्टर्स होते हैं, अब इन्वेस्टर की अपनी प्रेफरेंस होती है। मार्केट में रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट भी पड़ी है, मार्केट में low risk low return investment भी पड़ी है, मार्केट में high risk high return investment भी पड़ी है। अब ये शेयर होल्डर्स पे डिपेंड करता है, कुछ इन्वेस्टर कुछ शेयर होल्डर रिस्क टेकिंग होते हैं, कुछ रिस्क को डिसलाइक करते हैं। जो रिस्क टेकिंग होंगे वो हाई रिस्क हाई रिटर्न की तरफ जाएंगे, जो रिस्क को डिसलाइक करते हैं वो रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट की तरफ जाएंगे। लेकिन इस बात से तो आप एग्री करते हैं कि अगर रिस्क बढ़े तो रिटर्न भी बढ़ना चाहिए, वरना इन्वेस्टर इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा। इससे एग्री करते हैं? चलिए ठीक है। तो ये जो हमारा कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल है ना, ये हमें कहता है कि जो शेयर होल्डर्स को आपने रिटर्न देना है ना, जो शेयर होल्डर्स को आपने रिटर्न देना है ना, इसके दो हिस्से होते हैं। एक हिस्सा होता है रिस्क फ्री रिटर्न के मतलब रिटर्न, आर एफ का मतलब risk free, risk free return ये कौन सा होता है? जो गवर्नमेंट अपने बॉन्ड्स पे दे रही होती है। गवर्नमेंट अब बॉन्ड्स इशू करती है ना, कभी पाकिस्तान के अंदर कभी पाकिस्तान से बाहर। ये जो रिस्क फ्री रिटर्न है ये क्या है? वो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो गवर्नमेंट अपने बॉन्ड्स पे देती। अब बताइए, अगर हमारी कंपनी है, हमारा इन्वेस्टर हमारी कंपनी में इन्वेस्ट कर रहा है, हमें रिस्क फ्री रिटर्न से कम रेट ऑफर करना चाहिए इन्वेस्टर को, उसके इक्वल या उससे ज्यादा? उससे ज्यादा। इस बात पे सारे पक्के हैं कि हमने जो रिटर्न ऑफर करना है वो रिस्क फ्री रिटर्न से, वरना इन्वेस्टर हमारी तरफ नहीं, क्योंकि हमारे बिजनेस में बहरहाल रिस्क गवर्नमेंट की निस्बत ज्यादा है, हमारा बिजनेस बैंकरप्ट हो सकता है, शेयर होल्डर को खतरा है हम भागना जाएं कहीं, गवर्नमेंट तो कहीं नहीं भागती। तो इसीलिए याद रखें, कैपम ये कहता है हाई रिस्क हाई रिटर्न। वो कहता है ये तो है रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट। अगर आपका इन्वेस्टर कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो चूंकि आपकी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने की वजह से वो हाई रिस्क ले रहा है, तो उसको फिर रिस्क फ्री के साथ एक रिस्क प्रीमियम भी मिलना चाहिए, रिस्क प्रीमियम भी मिलना चाहिए। इससे एग्री करते हैं? इससे एग्री करते हैं भाई? समझ आ रही कि नहीं आ रही? इन्वेस्टमेंट करनी है आपने, अगर गवर्नमेंट के बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट करनी है, एक ऑप्शन ये है। दूसरी ऑप्शन है कंपनी में इन्वेस्टमेंट करनी है। गवर्नमेंट अपने बॉन्ड पे सिक्स परसेंट दे रही है, कंपनी भी अपने बॉन्ड पे सिक्स परसेंट दे रही है, किस में इन्वेस्टमेंट करेंगे? क्यों करेंगे गवर्नमेंट के बॉन्ड? वहां पे डिफॉल्ट का रिस्क ही नहीं है, आपकी इन्वेस्टमेंट डूबने का रिस्क ही नहीं है, वहां पे आप कंफर्म है कि आपको साल दो साल पांच साल के बाद इन्वेस्टमेंट मिल जाए। कंपनी में कंफर्म नहीं है, कंपनी में रिस्क ज्यादा है ना। अब कंपनी फिर इन्वेस्टर खींचना चाहती है कि कंपनी देखती रहे सारा इन्वेस्टर गवर्नमेंट की तरफ जा रहा है, देखती रहे कि कंपनी इन्वेस्टर को खींचने की कोशिश करे। अब कंपनी बन के सोचें आप क्या कहें, ऑफर करेंगे उनको? आप कहेंगे सर हम आपको रिस्क है लेकिन उसके बदले हम आपको रिटर्न भी ज्यादा ऑफर करेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ जो कंपनी की कॉस्ट ऑफ इक्विटी होगी जो वो शेयर होल्डर्स को दे रही है उसके दो हिस्से होंगे, एक वो रिस्क फ्री तो देना ही देना है जो गवर्नमेंट दे रही है, प्लस उसके ऊपर कुछ प्रीमियम भी देना है। प्रीमियम इसके बगैर इन्वेस्टर नहीं आएगा आपके पास। ये बात समझ आई? अब अगला क्वेश्चन है, प्रीमियम कितना देना है? प्रीमियम कितना देना, ठीक है, प्रीमियम कितना? प्रीमियम आपको देना चाहिए जितना स्टॉक एक्सचेंज, स्टॉक भाई जितने भी बिजनेस हैं कहाँ पे लिस्टेड हैं, स्टॉक, बड़े बड़े बिजनेस की बात कर रहा हूँ, स्टॉक एक्सचेंज में। अगर स्टॉक एक्सचेंज में फर्ज कीजिए गवर्नमेंट का जो रेट है रिस्क फ्री रेट वो फाइव परसेंट, गवर्नमेंट अपने बॉन्ड पे फाइव परसेंट रेट दे रही है। हमें पता चला पिछले पूरे साल में जो स्टॉक एक्सचेंज में जितनी भी कंपनीज हैं उन्होंने ऑन एवरेज एट परसेंट अर्न किया, उन्होंने ऑन एवरेज कितना अर्न किया? 8%। तो मुझे बताइए, गवर्नमेंट अपने बॉन्ड पे दे रही है फिक्स परसेंट, स्टॉक एक्सचेंज में कंपनीज ने कमाया 8%, तो आपको अपने इन्वेस्टर को कितना ऑफर करना चाहिए? 8%, 8% ऑफर करना है। Total return, total return 8% offer करेंगे तो फिर वो आएगा ना, 5% ऑफर करेंगे तो गवर्नमेंट की तरफ जाएगा, 8% ऑफर करेंगे तो फिर आएगा। ये जो ए, ये जो ऊपर वाला 3% है ना, ये किस वजह से ज्यादा है? रिस्क की वजह से। इसे कहते हैं रिस्क प्रीमियम, ठीक है। इसे अगर पिछले पूरे साल में स्टॉक एक्सचेंज ने 8% कमाया हो और रिस्क फ्री रेट गवर्नमेंट का बॉन्ड्स पे 5% हो, तो रिस्क प्रीमियम कितना हुआ? 3%, 3%। इसको समझने की कोशिश करें, इसको, ये सारी गेम इस, इसकी चीज के समझने, ये क्या है? ये वो एक्स्ट्रा रिटर्न है जो हम इन्वेस्टर को इस वजह से दे रहे हैं कि वो हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करने का रिस्क ले रहा है। अगर गवर्नमेंट में इन्वेस्टमेंट करता तो रिस्क ना आता। भाई ये समझ आ रहा है 3%, ये हाइब्रिड वाले स्टूडेंट समझ आ रहा है 3% क्या है? समझ आ रहा है तो हाथ उठाइए जरा। ये 3% क्या है? ये 3% एक्स्ट्रा रिस्क प्रीमियम है जो कि हम दे रहे हैं। किसको दे रहे हैं? इन्वेस्टर को एक्स्ट्रा दे रहे हैं, टोटल 8% दे रहे होंगे। ये 3% वो है जो एक्स्ट्रा दे रहे हैं उसे रिस्क फ्री रेट से। किस वजह से? क्योंकि वो हमारे कंपनी में इन्वेस्टमेंट करने का रिस्क ले रहा है। 3% समझ आया? अच्छा, 3% कैलकुलेट कैसे हुआ भला? 3% क्वेश्चन में आपको नॉर्मली ये रिस्क प्रीमियम जो है ना, प्रीमियम का मतलब ये था ना हायर वाले, ऊपर वाले, ये रिस्क प्रीमियम आपको क्वेश्चन में डायरेक्ट नहीं देता नॉर्मली, बल्कि आपको कहता है कि पूरे साल का जो इन्वेस्टर का एवरेज रेट है वो 8% है, जो गवर्नमेंट का रिस्क फ्री रेट है वो 5% है। तो हम कैसे कैलकुलेट करते हैं? हम कहते हैं, अ, रेट मार्केट का, के, के means rate, M means market का, मार्केट कौन सी मार्केट? स्टॉक एक्सचेंज का rate total minus risk free rate, 8 minus 5 3 आया करेगा। डायरेक्ट आपको 3 क्वेश्चन में नहीं दिया करेगा, कभी दे दे तो अच्छी बात है, हमारी किस्मत, कैलकुलेशन से जान छूटी। भाई ये बात समझ आई तो जी नहीं, मैं उसकी तरफ आ रहा हूं अभी। पहले मुझे बताइए कैपएम में के ये दो हिस्से हैं, पार्ट 1 ब-, बड़े दो हिस्से, पार्ट 1 पार्ट 2, इन दोनों में क्या फर्क है ये समझ आ गया। ये है रिस्क फ्री रेट और ये वो हमें प्रीमियम इन्वेस्टर को देना है क्योंकि वो हमारे बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करने का रिस्क ले रहा है।
ठीक है। अच्छा, अब इसमें असूली तौर पे अगर हमारी कंपनी भी एक एवरेज कंपनी है स्टॉक एक्सचेंज में, हमारी कंपनी स्टॉक एक्सचेंज में एक एवरेज कंपनी है, तो ये जो रिस्क प्रीमियम होगा ना, ये होगा पूरी मार्केट ने जो अर्न किया average 8% minus risk free 5%, 3%। अब थोड़ा सा आखिरी इसमें पॉइंट है, थोड़ा सा जरा प्रैक्टिकल होके सोचिए। स्टॉक एक्सचेंज में बहुत सी कंपनीज हैं, उन सारी कंपनीज का एवरेज रेट है 8%, ठीक है, लेकिन उनमें से कुछ कंपनीज ज्यादा एग्रेसिव हैं, ज्यादा रिस्की हैं, कुछ कंपनीज के ऑपरेशंस लेस रिस्की हैं। जैसे इस 8% टोटल मार्केट में, अ, कोई फूड वाली कंपनी भी होगी जैसे नेस्ले, कोई टेक्नोलॉजी बेस्ड कंपनीज भी होंगी, ठीक है। टेक्नोलॉजी बेस्ड कंपनीज जो होती हैं, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स वगैरह, इनमें रिस्क ज्यादा है, जबकि जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होती हैं, खासतौर पे फूड आइटम जो सेल कर रही होती है, उनमें रिस्क कम होता है। मुझे ये बताइए, सोच के कंसेप्ट के ऊपर फोकस करना है, सोच के मुझे बताइए, ऑन एवरेज अर्न कर रही है स्टॉक एक्सचेंज 8%, इसमें दो तरह की कंपनीज है, एक में रिस्क कम है, एक में रिस्क हाई है, दोनों का रिस्क प्रीमियम 3% होना चाहिए कि डिफरेंट होना चाहिए। अगर तो आपने स्टॉक एक्सचेंज के हर शेयर में इन्वेस्टमेंट करनी होती है तो आप एवरेज यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने स्टॉक एक्सचेंज में 500 कंपनीज है, उनमें से किसी एक कंपनी को चूज करना है, तो उस कंपनी का रिस्क स्टॉक एक्सचेंज के एवरेज रिस्क से कम भी हो सकता है और ज्यादा भी हो सकता है, डिपेंड करता है नेचर ऑफ कंपनी के ऊपर। ये बात समझ आ रही है? बहुत मुश्किल बात थी। फिर से, फिर से, फिर से, गवर्नमेंट प्राइस बॉन्ड के ऊपर 5% रेट ऑफर कर रही है, हम इन्वेस्टर को तब तक अपनी तरफ खींच नहीं सकते जब तक 5% से हायर ऑफर ना करें। इसीलिए कैपा मॉडल ये कहता है कि आपने जो इन्वेस्टर को रिटर्न ऑफर करना है ना, जो आपकी कॉस्ट ऑफ इक्विटी होगी, वो रिस्क फ्री तो रेट होना चाहिए जो गवर्नमेंट वाला है, प्लस उसके ऊपर इन्वेस्टर को आपको कुछ प्रीमियम देना पड़ेगा, वरना इन्वेस्टर आपकी तरफ नहीं आएगा, गवर्नमेंट की तरफ चला जाएगा। अब दूसरा क्वेश्चन ये है कि वो प्रीमियम कितना देना पड़ेगा, कितना देना पड़ेगा। इसका जवाब यह है, अगर आपकी कंपनी स्टॉक एक्सचेंज की एक एवरेज कंपनी है ना, एवरेज कंपनी, एवरेज इसको बोलते हैं beta, beta equity, beta, beta E for equity, इसको सिर्फ बीटा करें, तो ये बीटा होगा 1। अगर एवरेज कंपनी है तो बीटा क्या होगा 1।
बीटा वन का मतलब ये है कि स्टॉक एक्सचेंज ने अगर एट परसेंट अर्न किया ऑन एवरेज, ऑन एवरेज, तो इसका मतलब यह है कि आपने भी एट परसेंट ही देना है। एट परसेंट, तो एट परसेंट कैसे आएगा? जब आप मार्केट का eight percent minus five percent less करेंगे थ्री परसेंट आ जाएगा, three plus risk free five eight percent आ गया। यानी आप मार्क, अगर आपकी कंपनी एवरेज है तो आप मार्केट का एवरेज रिटर्न ही दे रहे हैं, एवरेज रिटर्न। ये बात समझ आ रही? लेकिन अगर आपकी कंपनी मोर रिस्की है तो बताइए आपको ये एवरेज रेट ही देना चाहिए कि इससे ज्यादा, उस सूरत में बीटा की वैल्यू ग्रेटर देन वन होगी। अब जितना ज्यादा रिस्की होगा उतनी ज्यादा वैल्यू ज्यादा होगी, और जितना ज्यादा कंपनी कम रिस्की होगी बीटा की वैल्यू उतनी ही लेस देन वन होती जाएगी। अगर आप अभी तो शायद आपका एक्सपीरियंस नहीं होगा, अगर आप कभी स्टॉक एक्सचेंज के अंदर डिफरेंट कंपनीज की शेयर प्राइस की फ्लक्चुएशन देखें ना, तो कोई अगर नेगेटिव क्राइसिस, जैसे फर्ज कीजिए गवर्नमेंट गिरी, तो कुछ शेयर्स ऐसे होते हैं उनकी वैल्यू टोटल स्टॉक एक्सचेंज गिरेगी टेन परसेंट से, लेकिन कुछ शेयर्स होंगे वो टेन परसेंट से गिरे हैं, कुछ शेयर्स होंगे वो ट्वेंटी परसेंट से गिरे होंगे, और कुछ कंपनी के शेयर फाइव परसेंट से गिरे होंगे। प्रैक्टिस में ऐसे होता है, प्रैक्टिस में जब होता है ना स्टॉक एक्सचेंज टेन परसेंट गिर गई, तो इसका ये मतलब नहीं होता हर शेयर टेन परसेंट से ही गिरा है, ऑन एवरेज। अब इसमें जिस कंपनी का रिस्क ज्यादा है, जिस कंपनी का बीटा ग्रेटर देन वन है, वो टेन परसेंट से ज्यादा गिरती है, और जिसमें रिस्क कम होता है, जिसका बीटा वन से कम होता है, वो टेन परसेंट से कम गिरती है। ये ज़हन में रखिए भाई, ये बात समझ आई। बेसिक कैपएम मॉडल क्या कहता है? हाई रिस्क हाई रिटर्न। वो कहता है एक तो रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट है गवर्नमेंट की तरफ, अगर कंपनीज की तरफ खींचना है इन्वेस्टर को आपको रिस्क प्रीमियम देना पड़ेगा। अब रिस्क प्रीमियम कैलकुलेट कैसे करना है? ये आपका एवरेज रेट से कैलकुलेट होगा मार्केट के। मार्केट ने जो एवरेज रेट दिया है उसमें से रिस्क, अगर ये बीटा ना ना होता कभी बीटा, तो मैं हमेशा आपसे ये कहता जो मार्केट का एवरेज रेट है ना वही अपने इन्वेस्टर को दो, जो आपका एवरेज रेट। ये सारी कैलकुलेशन जो है खत्म सिर्फ एक मार्केट रेट पर ही आ जाती। लेकिन इस बीटा की वजह से हम टोटल रेट में से ना, टोटल मार्केट में से रिस्क फ्री रेट निकाल देते हैं। मार्केट का स्पेसिफिक अपना जो प्रीमियम है वो थ्री परसेंट रहने देते हैं, उससे फिर कंपनी के बीटा से मल्टीप्लाई करते हैं। फिर हम कहते हैं इस कंपनी के इन्वेस्टर को इतने पैसे मिलने चाहिए।
कुछ कुछ समझ आ रही है? तो कैपएम में जो कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैलकुलेट करने के कितने पार्ट्स हैं? दो। एक है रिस्क फ्री रिटर्न, एक है रिस्क प्रीमियम। रिस्क प्रीमियम कैसे कैलकुलेट होगा? टोटल मार्केट रिटर्न में से फ्री रिस्क को लेस कर दे। अगर तो एवरेज कंपनी है तो मल्टीप्लाइड बाय वन होगा, और अगर एग्रेसिव रिस्की कंपनी है तो ग्रेटर देन वन होगा, और अगर लेस लो रिस्क है लेस देन। और ये हमेशा उसने क्वेश्चन में दिया होगा, बीटा हमेशा क्वेश्चन में उसने दिया होगा, ये कंफर्म। मैं कुछ बात समझ आई? नहीं समझ आई। जब तक क्वेश्चन नहीं करेंगे समझ नहीं आएगी, अभी नहीं समझ आई। तो क्वेश्चन की तरफ चलें। चलिए एक दफा इस कैलकुलेशन को फिर से देख लीजिए, एक मिनट के बाद हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पॉज कीजिएगा। अच्छा, अब तीन क्वेश्चन हम क्लास में सॉल्व करने जा रहे हैं, तीन क्वेश्चंस। एक होगा हमारा डिविडेंड वैल्यूएशन मॉडल के ऊपर कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैलकुलेट करना, एक होगा हमारा कैपेम के ऊपर कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैलकुलेट करना, और फिर एक होगा weighted average cost of capital calculate करना। तीन क्वेश्चन। तो पहले आपको जो होम असाइनमेंट में दिया था क्वेश्चन, ठीक है, आपने मुझे बताना है कि इसमें कैसे आपको पता चला कि डिविडेंड वैल्यूएशन मॉडल यूज करना है, कैपेम नहीं करना, और फिर कैसे पता चला कि ग्रोथ वाला मॉडल यूज करना है कि विदाउट ग्रोथ वाला यूज करना। स्टार्ट करते हैं। रिक्वायर्ड कैलकुलेट मार्केट वैल्यू और price of each equity share. अच्छा, हमने मार्केट वैल्यू कैलकुलेट करनी है, ठीक है, तो मार्केट वैल्यू जो होती है ये तो हमारी डिविडेंड वैल्यूएशन मॉडल में होती है, तो उसी फार्मूला के जरिए से हम कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैलकुलेट कर सकते हैं, उसी फार्मूला के जरिए से हम मार्केट वैल्यू भी कैलकुलेट कर सकते हैं। क्वेश्चन में कोई फर्क नहीं है। ये ना समझेगा कि नया टॉपिक आ गया, हम तो कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैलकुलेट करते होते हैं, ये प्राइस कहाँ से आ गई? ये प्राइस उसी के अंदर से आई है, ये प्राइस उसी के अंदर से आई है। ये बात समझ, चले आगे चले। एक company has just achieved annual earning per share of rupees fifty. Company ने अर्निंग पर शेयर फिफ्टी, अच्छा फिफ्टी अर्निंग पर शेयर है उसकी, ये रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट तो नहीं है ना, वो तो परसेंटेज में होती है, तो परसेंटेज में होती है, ये तो रुपीज में है। अगर वो हमें कैपिटल की अमाउंट, शेयर की अमाउंट, तो फिर हम डिवाइड करके परसेंटेज कैलकुलेट कर सकते थे। ये याद रखिए रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट नहीं है। फिफ्टी की earning of which forty percent has been paid in dividend and sixty percent has been reinvested as retained earning. ये रीइन्वेस्टेड को अंडरलाइन कर लें। रीइन्वेस्टेड क्या है? ये रिटेंशन। ये रिटेंशन हो रही है, और रिटेंशन हो रही है इसका मतलब है ग्रोथ है। तो मुझे बताइए कौन सा मॉडल लगेगा, विदाउट ग्रोथ के विद ग्रोथ?
विद ग्रोथ। अच्छा मुझे बताइए, ये जो री इन्वेस्टमेंट रेट है 60%, ये वे-, इस फार्मूला में कहाँ इस्तेमाल होता है? जी को कैलकुलेट करने के लिए। जी की फिगर कैलकुलेट होती है दो, अब जो कि उसने हिस्टोरिकल रिटर्न नहीं बताया, रिटेंशन रेट बता दिया है, तो दो, एक बी और एक आर। ये रिटर्न, ये बी जो है ये है 60%, एग्री करते हैं? बी है 60%, लेकिन ये ग्रोथ रेट नहीं है। ये ग्रोथ जिसने इसको री इन्वेस्टमेंट रेट को ग्रोथ रेट लिया वो फर्क है। ये जी है growth rate multiplied by return R, return on investment, और अगर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट नहीं दिया हुआ तो कॉस्ट ऑफ इक्विटी वही जो इन्वेस्टर को जा रहा है, इन्वेस्टमेंट दोनों ने किया। अच्छा ठीक, ये तो, ये 40% क्या चीज है? डिविडेंड, 50 का 40% यानी 20। डिविडेंड यहाँ कहाँ यूज होगा? डी वन, डी वन। अच्छा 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 अच्छा, ये यहाँ पे 20 आएगा। हाँ, यहाँ पे 20 नहीं आएगा, ये डी नॉट है, ये डी नॉट है, यहाँ पे 20 नहीं आएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। ग्रोथ रेट अभी कैलकुलेट नहीं हुआ ना, काश के कैलकुलेट होता। अगर यहीं पे ग्रोथ रेट कैलकुलेट हो जाता ना तो मैं आपको यहीं पे डी वन कैलकुलेट कर देता, ऐसे ही है ना। लेकिन यहाँ पे अभी उसने हमें डी नॉट बताया, साइड पे लिख लिया हमने D naught is 20। The company is expected to retain 60% of its retain its earnings every year and pay out the rest as dividend. कोई फायदा नहीं इस लाइन के देने का, सारी इंफॉर्मेशन उसने ऊपर दी, ऊपर भी तो यही कहा है। यहाँ सिर्फ ये कह रहा है जो मैंने इस साल दिया है ना वो हर साल करूंगा। तो अगर कुछ ना बताता हम ये अज्यूम करते कि जो तुमने इस साल किया वही हर साल करोगे। कह रहा है the cost of equity capital is 8%, cost of equity उसने हमें 8% दे दिया है। इसका मतलब ये हुआ हम ये आ रहा है कॉस्ट ऑफ इक्विटी कितनी 8%। अब दोनों एलिमेंट पूरे हो गए, जी कैलकुलेट कर सकते हैं। जी कितना है 8% इंटू 60%, 4.8%। पक्की बात है, 4.8%। हाइब्रिड वाला स्टूडेंट कैलकुलेट करके मुझे बताएं 4.8% आता है। ग्रोथ गॉर्डन के मॉडल से हमने ग्रोथ रेट कैलकुलेट किया 60 इंटू 8%, 4.8% आता है जी। अब डी वन कैलकुलेट कर सकते हैं, वो कैसे?
D twenty into one plus G, D naught into one plus G है ना, तो twenty into one plus G, growth rate कितना आया? Zero point zero eight, sorry sorry हाँ ग्रोथ रेट तो ये है zero point zero four eight, zero point zero four eight नहीं नजर आ रहा ना आपको, लेकिन सुनाई तो दे रहा है ना। ये लिखा हुआ है twenty into one plus zero point zero four eight और नीचे प्राइस कैलकुलेट करनी है। कॉस्ट ऑफ इक्विटी कितनी है? एट परसेंट। जब आप इसको सॉल्व करेंगे, अब मैं नीचे सॉल्व कर रहा हूं, ठीक है, तो डायरेक्ट कॉस्ट ऑफ इक्विटी को प्राइस के साथ रिप्लेस कर दें कि पहले जी को इधर लेके आना है, जी को इधर लेके आना है पहले, ये आएगा एट परसेंट माइनस ये इधर आ गया four point eight percent is equal to D one divided by P naught. D one कितना है? कितना है? बीस into one point zero four eight,
Two zero point nine six.
Two zero point nine six. बताइए ये इस कैलकुलेशन पे आ गए हैं सारे।
Yes sir.
अब हमने क्या करना है, अब इसको इधर लेके जा सकते हैं, ये आ जाएगा पी नॉट इधर और ट्वेंटी पॉइंट नाइन सिक्स इधर, डिवाइडेड बाय कितना होगा?
Three point two
three point two percent. Three point two percent का मतलब जीरो पॉइंट जीरो थ्री, ऐसे कर लूं ना, zero point zero three two is equal to कितना है?
Six fifty five.
Six fifty five. ये प्राइस आ गए, प्राइस आ गए। कोई प्रॉब्लम नहीं है? कोई प्रॉब्लम कोई तो होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई चीज समझ नहीं ना आई? कहाँ कौन सी चीज? शाबाश शाबाश।
पता कि एट परसेंट में ग्रोथ शामिल है।
कॉस्ट ऑफ इक्विटी देखिए, जो कॉस्ट ऑफ इक्विटी उसने कैलकुलेट करके दी। अच्छा मुझे एक चीज बताइए, क्वेश्चन में जो इंफॉर्मेशन हमें दे दे, क्या हमें उसको रिकैलकुलेट करके कंफर्म करना चाहिए ये सही फिगर दी है कि नहीं? कि जो उसने फिगर दी है वो सही है, वो सही है, वो सही है। जो, जो उसने कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैलकुलेट की है उसने, हमें उसको रिकैलकुलेट नहीं करना, हमें उसको रिकैलकुलेट एज्यूम करना वो ठीक है, एज्यूम करना वो ठीक है। अब मैं अगर आपसे कहूं कि पता नहीं अर्निंग पर शेयर फिफ्टी ठीक है कि नहीं है, हो सकता उसने दिया, ओके ओके। और की क्वेश्चन? चलो, कॉस्ट ऑफ इक्विटी हाँ हाँ, अच्छा उनका क्वेश्चन है सर ये कॉस्ट ऑफ इक्विटी और ये ग्रोथ रेट आर ये एक ही है? हाँ, इस क्वेश्चन में एक ही है, लेकिन लाजमी नहीं है हमेशा एक हो। अगर उसने क्वेश्चन में रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट दिया हुआ है तो फिर वो यूज करते हैं आप। आपको, आपने देखा होगा नोट्स में जो माइंड मैप दिया ना मैंने, उसमें दोनों चीजें लिखी हैं। तो पहले अगर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट दिया हुआ उसने, हम वो लिखते हैं, अगर वो नहीं है तो फिर कॉस्ट ऑफ इक्विटी हमारी आर बन। प्रेफर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट वो ज्यादा प्रेफरेबल है। कल क्लियर हो गई ये चीज। अब क्या करें, अब अगले क्वेश्चन की तरफ जाएं। अच्छा, इसमें आपको ये पता चल गया कैपम यूज नहीं होना, कैसे पता चला? और रिस्क फ्री रेट ही नहीं दिया हुआ, अब मार्केट का रेट ही नहीं दिया हुआ, अब बीटा ही नहीं, वो इंफॉर्मेशन ही नहीं दी हुई जो कैपम में यूज होनी है, बल्कि वो इंफॉर्मेशन दी हुई है जो डिविडेंड वैल्यूएशन मॉडल में यूज होनी है। जैसे ग्रोथ की बात की है उसने, री इन्वेस्टमेंट की बात की है उसने, री investment growth dividend valuation model में यूज होती है। ठीक है, आगे चलते हैं अब। जी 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 देखिए, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का मतलब ये है कि वो रिटर्न जो हम इन्वेस्टर्स को देंगे एक्चुअली। हाँ, कॉस्ट ऑफ इक्विटी का मतलब ये लेते हैं जो वो एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं हमसे, तकरीबन एक ही चीज होती है, क्योंकि जो कंपनी इन रिटर्न अर्न करेगी, ठीक है, वो शेयर होल्डर्स का ही हक है। क्वेश्चन में आपने देखना है उसने अगर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट दिया है उस फिगर को यूज करना है, नहीं तो कॉस्ट ऑफ इक्विटी को। हाँ, कॉस्ट ऑफ इक्विटी अगर आपको कैलकुलेट करने के लिए देगा तो उसको कैलकुलेट करने के लिए जो भी इंफॉर्मेशन जरूरी होगी, जो भी इंफॉर्मेशन लाजमी देगा, कंफर्म देगा। नेक्स्ट जरा पढ़िए, आपके पास एक मिनट है, जरा कैमरा इधर ही रखिएगा, आपके पास एक मिनट है, खुद से कैलकुलेट कीजिए कॉस्ट ऑफ इक्विटी। क्या मतलब? नहीं सच में कर लिया? अच्छा नहीं नहीं, हो सकता है आपने गलती की हो, कैलकुलेट कर, ये मैं रेज कर रहा हूं सारा। कह रहा है rate of return available for investors on government bonds is 4%। ये क्या? Risk free rate, risk free return, यानी अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई रिस्क ना लेना पड़े, आप सुकून से घर बैठ के पैसे आते जाएं और एक रुपए का कभी जिंदगी में नुकसान ना हो, गवर्नमेंट के बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट करते हैं, लेकिन इसमें आपको सिर्फ 4% रिटर्न मिलेगा। Average return on market investment, market से मुराद स्टॉक एक्सचेंज, is seven percent. Stock exchange ने कितना कमाया? सात परसेंट। इसका मतलब है अगर आप स्टॉक एक्सचेंज के एवरेज शेयर में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको कितना रिटर्न मिलेगा? Seven percent. और अगर रिटर्न सेवन परसेंट है तो रिस्क प्रीमियम कितना है? Three percent. रिस्क प्रीमियम कितना है? Three percent. Risk free rate कितना है? रिस्क प्रीमियम कितना है? अरे ये क्या हो गया मेरे भाई, आप बताएंगे मुझे। यहाँ पे, अ, रिस्क प्रीमियम थ्री परसेंट कह रहे हैं ये सारे, ये थ्री परसेंट कैसे आया? वो तो है ही नहीं। मार्केट से, मार्केट, मार्केट जो रिटर्न दे रही होगी उसमें रिस्क फ्री भी होगा और उससे ऊपर प्रीमियम भी होगा ना। तो ये जो ये सेवन परसेंट है ना, इसमें रिस्क फ्री भी शामिल है फोर परसेंट और रिस्क प्रीमियम भी शामिल है थ्री परसेंट। तो इसको simple seven total, total return minus risk free return is equal to risk premium. अगर तो आपकी एवरेज इन्वेस्टमेंट होना तो ये लंबी चौड़ी कैलकुलेशन की तरफ जाने की जरूरत ही नहीं होती, हम कहते हैं सेवन परसेंट कॉस्ट ऑफ इक्विटी। लेकिन तो आपको पता है स्टॉक एक्सचेंज में कुछ बिजनेस ऐसे होते हैं जो ज्यादा रिस्की हैं, कुछ कम रिस्की हैं। अगर इन्वेस्टर ज्यादा रिस्क वाली कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहता है तो उसको रिटर्न भी ज्यादा मिलना चाहिए, और अगर वो कम रिस्क वाली कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहता है तो उस लिहाज से रिटर्न भी कम होना चाहिए। अच्छा बताइए, ये कैसे पता चलता है कि कंपनी ज्यादा रिस्क वाली है कि कम रिस्क वाली? उसके बीटा से। जिसका बीटा वन है वो इसका मतलब है एवरेज रिस्क है, एवरेज रिस्क जो मार्केट में। जिसका बीटा ग्रेटर देन वन है वो हाई रिस्क, जिसका बीटा लेस देन वन। तो मुझे ये बताइए, ये जो कंपनी है जिसका बीटा शाबाश लो रिस्क है, मार्केट में एवरेज कंपनी की निस्बत लो रिस्क है, ठीक है। अच्छा अब कैसे यूज करना है इसको फार्मूला में? बहुत आसान। Cost of equity is equal to risk free, वो कितना है? Four percent plus beta zero point nine two into market return seven percent minus four percent. पहले सेवन माइनस फोर को सॉल्व करना है, फिर बीटा से मल्टीप्लाई करना है, फिर ऐड करना है। ये ना पहले फोर परसेंट को जीरो पॉइंट नाइन टू में ऐड कर दें, फिर उसके बाद थ्री को सॉल्व करके, इस तरह की कैलकुलेशन बाज़ औक़ात आ जाती है ज़हन में, तो ऐसे नहीं होना चाहिए। मैथ के जो बेसिक रूल्स हैं उनको सामने रख के कैलकुलेशन करना। तो ये कितना आएगा? Three percent, three into zero point nine two कितना हो गया?
Two point seven six.
Three नहीं, थ्री को जीरो पॉइंट नाइन टू से मल्टीप्लाई करें
Two point
Two point seven six percent, तो ये हो गया six point seven six percent. देखिए यही आंसर आता है सिक्स पॉइंट सेवन सिक्स। ये हाइब्रिड वाले जिन जिन स्टूडेंट का ये six point seven six percent answer आया, हाथ उठाए और मेरा दिल खुश करे, शाबाश शाबाश शाबाश। भाई ये क्लियर हो गया कैप एम। अब हमने सारे कंपोनेंट्स की कॉस्ट कैलकुलेट कर ली। अब क्या करना है, तस्वीर के जितने भी टुकड़े हैं उनको जोड़ना है। अब वेटेड एवरेज कॉस्ट, अब सा-, अब हम ऐसा क्वेश्चन करेंगे जिसमें सारे कंपोनेंट की कॉस्ट होगी, लेकिन मजे की बात उसने खुद से दी होगी, हमने कैलकुलेट नहीं किए करनी, क्योंकि कैलकुलेट करना सीख गए हैं। अब हम कैलकुलेट करके उसको जोड़ना सीखने लगे, उसको जोड़ना सीखने लगे। तो अगला और आखिरी क्वेश्चन हमारा ये, ठीक है, ये आपके पास नहीं, हाँ इसकी एक तस्वीर ले लीजिए ताकि आपके पास आ जाए। नहीं मैं कुछ क्वे-, ये असल में जितने भी क्वेश्चन हमने किए ना आई कैप की बुक से किए, ताकि आई कैप की बुक की प्रैक्टिस हमारी सारी चल रही है सारे साथ साथ। अब मैंने आपको कुछ एडिशनल क्वेश्चन अलहदा से इकट्ठे कर रहा हूँ, कर, कोशिश कर रहा हूँ इकट्ठे हो जाएं, हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो वो आपको अलहदा से होम असाइनमेंट के तौर पे दूंगा, अगली टर्न में नहीं भाई, इसी टर्न में दे दूंगा इंशाल्लाह। कोशिश करूंगा रमजान में दे दूं, हो सकता है रमजान के बाद हो। चले बहरहाल भाई क्वेश्चन, क्वेश्चन सेवन। अच्छा अब ये देखें, पहले तो ये देखें ये है क्या चीज, ये जो डब्बे आपके सामने बने हुए हैं ये है क्या चीज? ये टेबल है, डब्बे है, डब्बे पे डब्बा, हाँ केक, हाँ मेरा दोस्त नवीद लाखों में, हाँ शो छोटे होते हैं ना, वो याद आ गया, ईद के करीब ना वो कार्ड मिलते थे, उसके ऊपर लिख के भेजा करते थे। और भी एक दो शेर होते थे, वो मुनासिब नहीं है आपको। अच्छा अब weighted average cost of calculate, calculate करनी है हमने। वेटेड एवरेज का मतलब है जितने भी कंपोनेंट्स ऑफ कॉस्ट हैं वो सर, क्योंकि देखिए कुछ पैसे ऑर्डिनरी शेयर से इकट्ठे किए, कुछ पैसे प्रेफरेंस शेयर से कंपनी ने इकट्ठे किए, कुछ पैसे डिबेंचर से इकट्ठे किए, कुछ बैंक लोन से इकट्ठे किए। जब सारे इकट्ठे हो गए उसमें से एक महीने उठा के इन्वेस्टमेंट करनी है तो ये तो नहीं ना पता चलाया जा सकता कि ये एक लाख कौन से वाला, ये यहाँ से वाला, यहाँ से, यहाँ से कि यहाँ। इसलिए बेहतर होता है कि जब आप सारे फंड्स इकट्ठे कर लेते हैं उसके बाद जब इन्वेस्टमेंट करनी है कहीं पे तो इसकी वेटेड एवरेज को यूज करें। हमने वेटेड एवरेज यूज करनी है। अब हम करेंगे क्या, जरा पहले कंसेप्ट क्लियर कर लें। हम हर कंपोनेंट की cost, cost of component, cost of capital यहां पे लिखेंगे, जो कि आपको पता है ऑर्डिनरी शेयर का डिफरेंट होगा, प्रेफरेंस शेयर का डिफरेंट होगा, डिबेंचर्स का डिफरेंट होगा, बैंक लोन का डिफरेंट होगा। नॉर्मली ट्रेंड ये होता है, नॉर्मली पक्की बात नहीं है, पत्थर पे लकीर नहीं, नॉर्मली ट्रेंड ये होता है कि डिबेंचर्स और बैंक लोन की कॉस्ट कम होती है और, और शेयर्स की कॉस्ट ज्यादा होती है। इसकी कॉस्ट कम होने के दो, दो, दो रीजन है, एक तो ये कि टैक्स और दूसरा ये कि इनका रिस्क कम होता है, ये ज्यादा रिस्क की पोजीशन पे होते हैं, ये ज्यादा रिटर्न डिमांड करते हैं, ये कम रिस्क पे। बहरहाल जो भी, हमें इसे क्या, हम जो भी क्वेश्चन में दिया होगा हमने तो उसको कॉस्ट को यहाँ पे लिख देना। फिर इसके बाद कैलकुलेट करना है वेट कि ये कितने टोटल फंड्स में ये कितने परसेंट है, टोटल फंड में प्रेफरेंस शेयर कितने परसेंट है, टोटल फंड में डिबेंचर कितने परसेंट है और टोटल फंड में बैंक लोन कितने परसेंट है। क्योंकि उस लिहाज से वेट असाइन करेंगे ना। वेट स्टेप नंबर टू में क्या करना है, वेट असाइन करना है हर कंपोनेंट को कि ये टोटल में इसका कितनी कंट्रीब्यूशन है, ये कितना पड़ा कैपिटल, ये वाला कैपिटल कितना पड़ा, ये कितना, ये। अच्छा, जो वेट कैलकुलेट करने हैं वो याद रखें मार्केट वैल्यू पे कैलकुलेट करते हैं, बुक वैल्यू पे नहीं, मार्केट वैल्यू पे कैलकुलेट। फिर इसके बाद हमने क्या करना है, कॉस्ट और वेट दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, वेटेड कॉस्ट आ जाएगी। ठीक है, क्या आ जाएगी, वेटेड कॉस्ट, यानी ये ए है, ये बी है और ये है ए इंटू बी। स्टडी करते हैं। Company has 10 million shares each with a value of rupees 4.2 whose cost is 7.5%. Shares हैं, कौन से शेयर नहीं पता, ऑर्डिनरी शेयर ही होंगे। कितने शेयर्स हैं? 10 मिलियन। अच्छा, यहाँ पे 10 मिलियन लिख दूं? नहीं नहीं, ये शेयर्स हैं, ये शेयर्स हैं। अच्छा, पहले कॉस्ट क्या है? 7.5%। यहाँ पे मैंने 7.5% लिख दिया, किसी को एतराज तो नहीं। इन शेयर्स की मार्केट वैल्यू क्या है? 10 मिलियन लिखा हुआ है, वो नंबर ऑफ शेयर्स हैं, मार्केट वैल्यू नहीं है। 10 मिलियन शेयर्स है, ए की वैल्यू 4.20 है, तो 10 मिलियन की मार्केट वैल्यू कितनी होगी? 42 मिलियन। पक्की बात है, कैलकुलेट किया आपने? 42 पूरा लिखूं कि 42 लिख के मिलियन, आगे 6 जीरो डाल दूं, 42 मिलियन चलेगा? ओके।
आगे चलते हैं, प्रेफरेंस शेयर्स, अच्छा नहीं सॉरी, तरतीब से चलते हैं जो जो उसने। इट है रुपीज थर्टी मिलियन फेस वैल्यू, हाँ थर्टी मिलियन बॉन्ड्स हैं इसके। फाइव परसेंट का मतलब क्या होता है? इसके ऊपर रेट ऑफ इंटरेस्ट मिले। फाइव परसेंट को हम कॉस्ट कैलकुलेट करने के लिए यूज करते हैं, पता है आपको? लेकिन यहाँ पे उसने जब खुद से कॉस्ट दे दी हुई है with a market value of rupees one hundred and one and an after tax cost of three point five percent. जब उसने कॉस्ट थ्री पॉइंट फाइव परसेंट खुद से दे दी है, हमें इस फाइव परसेंट से कैलकुलेट करने की जरूरत है? नहीं है, नहीं है। तो ये बॉन्ड्स की कॉस्ट कितनी है? बॉन्ड्स की कॉस्ट आ गई डिबेंचर बॉन्ड एक बार थ्री पॉइंट फाइव परसेंट। इससे एग्री करते हैं, इसकी मार्केट वैल्यू क्या है? मार्केट वैल्यू क्या है? कहता है जो फेस वैल्यू, जिस बॉन्ड की फेस वैल्यू हंड्रेड है ना, उसकी मार्केट वैल्यू है एक सौ एक। जिसकी फेस वैल्यू हंड्रेड है उसकी मार्केट वैल्यू कितनी है? एक सौ एक। तो जिसकी फेस वैल्यू थर्टी मिलियन है उसकी मार्केट वैल्यू क्या होगी? थर्टी मिलियन है। Thirty divided by hundred multiply by one hundred and one, thirty, ये बड़ी मुश्किल कैलकुलेशन है, थर्टी पॉइंट थ्री, जरा कैलकुलेट करके देखिए आती है। ये तो उसने थर्टी मिलियन खुद से बता दिया हुआ है, तो हम थर्टी मिलियन को डायरेक्ट क्यों नहीं लिख रहे कि डिबेंचर की वैल्यू थर्टी मिलियन है? ये फेस वैल्यू, बुक वैल्यू है, हमने मार्केट वैल्यू लेनी होती है, मार्केट वैल्यू लेनी होती है। मार्केट जिसकी फेस वैल्यू हंड्रेड है उसकी मार्केट वैल्यू वन हंड्रेड and one है, तो इसका मतलब है वन परसेंट इंक्रीज है, ज्यादा है फेस वैल्यू। तो ये थर्टी पॉइंट थ्री मिलियन है, थर्टी पॉइंट थ्री मिलियन पे पहुंच गए हैं सारे, पक्की बात। तो यहाँ पे हम थर्टी पॉइंट थ्री मिलियन देखें, डिबेंचर की फेस वैल्यू है थर्टी मिलियन, जितने भी डिबेंचर्स हैं आपके उन सब की फेस वैल्यू कितनी है? थर्टी मिलियन। एक डिबेंचर की फेस वैल्यू कितनी है? हंड्रेड, हंड्रेड। और एक डिबेंचर की मार्केट वैल्यू कितनी है? एक सौ एक। अब आपके पास पहली ऑप्शन तो ये है कि टोटल डिबेंचर की फेस वैल्यू है, आप नंबर ऑफ डिबेंचर कैलकुलेट कर लें। टोटल थर्टी मिलियन है, एक सौ का है, कितने डिबेंचर्स हो गए?
Zero point three million.
जीरो पॉइंट, और फिर ए, ए, ए की मार्केट वैल्यू क्या है? मार्केट वैल्यू से मल्टीप्लाई कर लें, ठीक है। जैसे वो लॉ में बाज़ औक़ात शेयर कैपिटल से नंबर ऑफ शेयर्स कैलकुलेट करते हैं, तो ये डिबेंचर कैपिटल कह लें, कैपिटल वैसे ही बोल रहा हूँ असल में, डिबेंचर कैपिटल से नंबर ऑफ डिबेंचर्स कैलकुलेट कर लें डिवाइडेड बाय 100, और फिर उसको मार्केट वैल्यू से मल्टीप्लाई कर दें, 30.3। आगे चलते हैं। It has bank loan of rupees 5 million whose after tax cost is 3.2%। Bank loan की कॉस्ट क्या है? 3 पॉइंट, और इसकी मार्केट वैल्यू क्या है? 5 मिलियन। हाँ, इसमें तो उसने बुक वैल्यू मार्केट वैल्यू नहीं कहा होगा ना। हाँ, 5 मिलियन, यही इसकी मार्केट वैल्यू 5 मिलियन। यहां पे मैं लिख रहा हूं 5 मिलियन या 5.0 भी करना चाहें कर सकते हैं। फिर it has 2 million 8% preference share of rupees 1 whose market price is 1.33। अच्छा, एंड हुज कॉस्ट इज 6%। अच्छा मुझे बताइए, ये प्रेफरेंस शेयर के साथ 8% लिखा है, इसका क्या मतलब है? 8% डिविडेंड, तो इसी को कॉस्ट ना ले लें? नहीं, जब उसने खुद कॉस्ट दी हुई है तो ये लेने की क्या जरूरत है। अच्छा, ये कॉस्ट कम है, इसकी कुछ रीजन हो सकती है। आपको पता है मार्केट प्राइस भी रीजन हो सकती है, हो सकता है मैच्योरिटी वैल्यू का कोई प्रॉब्लम, फर्क हो सकता है ना, ये बताया था आपको। तो हमने 6% इसकी कॉस्ट ली, प्रेफरेंस शेयर की कॉस्ट है 6% या 6.0%, और इसकी मार्केट वैल्यू कितनी है? 2 मिलियन प्रेफरेंस शेयर्स हैं। अब देखें 2 मिलियन शेयर्स हैं, 2 मिलियन अमाउंट नहीं है, 2 मिलियन शेयर्स हैं, एक शेयर की प्राइस कितनी है? 1.33, 2 मल्टीप्लाइड बाय 1.33 कितना है?
Two point double six.
2.66 मिलियन। अब बताइए टोटल कितना आ गया ये? 42 प्लस 2.66 प्लस 30.3 प्लस 5, टोटल कितना आया?
Seventy-nine point nine.
79.96, 96 मिलियन। अच्छा अब खुद बताइए टोटल फंड कंपनी के पास कितना पड़ा है? उसमें ऑर्डिनरी शेयर्स क्या कितने परसेंट है? नहीं, कितने परसेंट है? नहीं, हाँ, 42 डिवाइडेड बाय 79.96 मल्टीप्लाई बाय 100, मुझे भी पता है, कैलकुलेट करके बताएं।
52.53%। ये वेट समझ आ रहा है? 52.53%। और प्रेफरेंस शेयर्स का कितने परसेंट है हिस्सा? 2.66 डिवाइडेड बाय 79.96, 3.33%, 3.33%। अब डिबेंचर बताइए, 30.3 डिवाइडेड बाय 79.96, 37.89% और 5 मिलियन 6.25, 6.25%। देखिए ये वेट्स कैलकुलेट हो गए। अब आपको पता है इसका एंड पे आंसर 100% आना चाहिए, तो ताकि पता चलता है। क्लियर हो गया। अब कॉस्ट कैसे कैलकुलेट होगी? टोटल इसकी कॉस्ट 7.5% है और टोटल में इसका हिस्सा 52% है तकरीबन। मल्टीप्लाई करके बताइए इसकी अपनी कॉस्ट कितनी आई? वेटेड, वेटेड, ये वेट है, ये कॉस्ट है, ये वेट है, ये वेटेड कॉस्ट है। 3.94%। नेक्स्ट zero point
Two point two percent. Point two percent. Zero point two percent.
zero point two percent, two zero या वन नाइन नाइन भी कह रहे हैं कुछ, दोनों ठीक है तकरीबन।
One point three three percent.
1.33%, 1.33% और लास्ट
Zero point two.
जीरो पॉइंट, इसका भी 0.2 है, उसका भी 0.2, मिक्स तो नहीं कर रहे? ओके, 0.20%। अब इन सब की जो कॉस्ट ऐड करेंगे वो क्या होगी? Weighted average cost of capital. ये वो है जिसके लिए इतना कष्ट उठा रहे थे हम इतने दिनों से। ऐड करके जरा सामने लेके आए, क्या फिगर आती है? Five point five point six seven percent, ये है weighted average cost of capital. Clear जी? सबकी यही फिगर आ गई। ये था हमारा weighted average cost of capital. आज के दिन आपने घर जाके ये तीन, बल्कि कल आपकी क्लास नहीं होगी ना, तो कल आपने कॉस्ट ऑफ कैपिटल के जितने भी क्वेश्चंस हैं ना हमारे, वो सारे रिटन फॉर्म में अटेम्प्ट करने हैं। कर लेंगे? चलिए जी, आज का लेक्चर यहाँ पे खत्म करते हैं हम। अल्लाह हाफिज।